हेलो दोस्तों, आज मैं आपके लिए लेकर आया हूँ may 2021 का current affairs. दोस्तों इस may 2021 का current affairs को मैंने हर एंगल से कवर करने की कोशिश की। इसमें आप पीछे स्क्रीन पर देख ही रहे हो, मैंने अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर, राष्ट्रीय स्तर पर, राज्य स्तर पर, bank और इकोनॉमी के स्तर पर, नियुक्ति यानी अपॉइंटमेंट्स, समझौते, फिर रैंक एंड रिपोर्ट्स, फिर आपका महत्वपूर्ण यानी इंपॉर्टेंट डेज, निधन, फिर खेल यानी स्पोर्ट्स, पुरस्कार, आपका अवार्ड्स, डिफेंस रिलेटेड योजनाएं, फिर समितियां, फिर पुस्तक और लेखक, विज्ञान, साइंस एंड टेक्नोलॉजी, सम्मेलन और विविध यानी मिसलेनियस, इन सभी टॉपिक का हम कवर करेंगे। दोस्तों मैं इसको कंबाइन नहीं कर सकता क्योंकि ये वीडियो बहुत बड़ा हो जाएगा, इसलिए मैं इसको पार्ट में लेके आएंगे। हम पार्ट वन में आज डिस्कस करेंगे दोस्तों अंतर्राष्ट्रीय स्तर, राष्ट्रीय स्तर और राज्य स्तर। अंतर्राष्ट्रीय, इंटरनेशनल लेवल, नेशनल लेवल और स्टेट लेवल की जितने भी current affairs है may 2021 की, वो हम आज इसमें वीडियो में कवर करेंगे। दोस्तों इस एक या दो तारीख तक मैं सारे वीडियो अपलोड कर दूंगा। ये पार्ट वन मतलब टू या थ्री पार्ट्स होंगे इसके, तो आप उसको देख सकते हैं। इसके बाद दोस्तों मैं इसको पूरा कंबाइंड करके भी आपको वीडियो अपलोड कर दूंगा। अगर आप एक साथ देखना चाहें तो एक साथ भी देख सकते हैं। इस इस वीडियो के बाद दोस्तों ये पार्ट वन, पार्ट टू या पार्ट थ्री सीरीज खत्म होने के बाद मैं आपके लिए लेके आऊँगा जीके वन लाइनर सीरीज। उसके बाद दोस्तों लेके आऊँगा हंड्रेड या hundred fifty M C Q plus M C Qs लेके आऊँगा। तो दोस्तों आपका current affairs का मई का एकदम क्लियर हो जाएगा। दोस्तों पढ़ेंगे हम इमेजेस के साथ डिटेल में, माइंड में हम डायग्राम बनाते चलेंगे ताकि हमें इजीली याद हो जाए। चलो शुरुआत करते हैं आज के अंतर्राष्ट्रीय राष्ट्रीय स्तर में। दोस्तों ये रोजगार समाचार मैं एवरी फ्राइडे आपके लिए हिंदी और इंग्लिश दोनों में लेके आता हूँ। अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब द चैनल ताकि हर फ्राइडे को आपको रोजगार समाचार आप तक पहुँचता रहे। तो शुरुआत करते हैं दोस्तों राष्ट्रीय स्तर की न्यूज़। भारत के हाथ से निकली ईरान में फरजाद बी गैस, ओएनजीसी ने की थी खोज। ओएनजीसी दोस्तों stand for oil natural gas corporation. Iran द्वारा एक स्थानीय कंपनी को विशाल गैस क्षेत्र विकसित करने का अनुबंध दिए जाने के बाद भारत ने ओएनजीसी विदेश लिमिटेड द्वारा फारस की खाड़ी में खोजे गए फरजाद बी गैस को खो दिया है। नेशनल ईरानी कंपनी एनआईओसी ने फारस की खाड़ी में फरजाद बी गैस को विकास के लिए पोर्ट पेट्रोपास ग्रुप के लिए 1.78 मिलियन अमेरिकी डॉलर के साथ अनुबंधन पर हस्ताक्षर किए। तो दोस्तों एग्जाम दृष्टि से हमारे लिए ये इम्पोर्टेंट है कि भारत के हाथ से ईरान में फरजाद बी कौन सी गैस निकल गई है, तो वो ओएनजीसी ने जिसकी खोज की थी, तो आंसर रहेगा फरजाद बी गैस। दोस्तों अगर एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से कुछ महत्वपूर्ण फैक्ट देखें तो ईरान की राजधानी कौन सी है? ईरान की राजधानी दोस्तों तेहरान है।
ईरान की मुद्रा कौन सी है? ईरानी रियाल। और ईरान के राष्ट्रपति कौन है? हसन रूहानी। दोस्तों इस करंट अफेयर्स के साथ हम इसके एक्स्ट्रा फैक्ट के भी बारे में बात करेंगे, क्योंकि ssc एग्जाम और bank एग्जाम में एक्स्ट्रा फैक्ट के क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन दोस्तों हैं, भारत और रूस करेंगे टू प्लस टू मंत्री स्तरीय संवाद की स्थापना। जानते हैं इसके बारे में डिटेल में। भारत और रूस दोनों देशों के बीच विदेश और रक्षा मंत्री स्तर पर टू प्लस टू यानी two plus two ministerial dialogue मंत्री स्तरीय संवाद स्थापित करने के लिए सहमत हुए। रूस चौथा देश, पहला गैर क्वाड सदस्य देश है जिसके साथ भारत ने टू प्लस टू मंत्री स्तरीय संवाद तंत्र स्थापित किया है। दोस्तों भारत और अमेरिका, जापान और ऑस्ट्रेलिया के साथ ऐसा तंत्र है, इससे भारत और रूस के बीच द्विपक्षीय रणनीतिक साझेदारी को बढ़ावा देने की उम्मीद है। तो देखिए दोस्तों ये India and Russia essential two plus two ministerial dialogue between foreign and defence minister. दोस्तों महत्वपूर्ण फैक्ट की बात करें, रूस के राष्ट्रपति कौन है? Vladimir Putin. रूस की राजधानी कौन सी है? मास्को। और रूस की मुद्रा क्या है? रूसी रूबल। नेक्स्ट न्यूज देखते हैं दोस्तों नेशनल लेवल की। भारत की यूनेस्को विश्व धरोहर स्थलों की अस्थायी सूची में छह विरासत को शामिल कर दिया गया है। जानते हैं इसके बारे में। केंद्रीय संस्कृति मंत्रालय मंत्री प्रहलाद सिंह पटेल ने हाल ही में घोषणा की कि वह लगभग छह सांस्कृतिक विरासत स्थलों को यूनेस्को की विश्व धरोहर स्थलों से जोड़ा गया है। दोस्तों इस तरह हमारी बढ़ाकर कितनी हो गई है? 48 हो गई हैं। और ये कौन कौन से हैं? वाराणसी के गंगा घाट, तमिलनाडु के कांचीपुरम के मंदिर, मध्य प्रदेश के सतपुड़ा टाइगर रिजर्व, महाराष्ट्र सैन्य वास्तुकला, हायर बैंकल मेगालिथिक साइट और मध्य प्रदेश में नर्मदा घाटी के भेड़ाघाट, लमेता घाट, ये दोस्तों छह इसमें शामिल कर दिए गए हैं। इस प्रकार हमारे नेशनल विरासत हो गए हैं 48। दोस्तों आप इसमें पिक्चर में देख सकते हो भारत में यूनेस्को ने की विश्व धरोहर स्थल की सूची। नेक्स्ट न्यूज है दोस्तों, virtual India EU leaders meeting में शामिल हुए पीएम मोदी। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने संकर प्रारूप में आयोजित भारत यूरोपीय संघ के नेताओं की बैठक में भाग लिया और भारत यूरोपीय संघ के नेताओं की बैठक का आयोजन पुर्तगाल द्वारा किया जा-, जाता है। वर्तमान में पुर्तगाल समूह का अध्यक्ष हैं यूरोपीय परिषद के सदस्य अध्यक्ष श्री चार्ल्स मिशेल के नेतृत्व में पीएम मोदी इस कार्यक्रम में शामिल हुए। तो दोस्तों हमारे लिए यही है कि virtual India EU leaders meeting में कौन शामिल हुए, वो है हमारे भारत के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी। अगर दोस्तों महत्वपूर्ण फैक्ट के एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से देखें तो यूरोपियन परिषद की स्थापना 9 दिसंबर 1974 में हुई थी। यूरोपीय संघ मुख्यालय ब्रसेल्स बेल्जियम में है और यूरोपीय संघ की स्थापना 1 नवंबर 1993 में यानी उन्नीस सौ तिरानवे में हुई थी।
अगली न्यूज़ देखते हैं दोस्तों, डीआरडीओ ने विकसित की कोविड 19 एंटीबॉडी डिटेक्शन किट डिपकोविन। दोस्तों डीआरडीओ होता है डिफेंस रिसर्च डेवलपमेंट ऑर्गेनाइजेशन। आगे इसके बारे में डिटेल्स में पढ़ेंगे। भारतीय रक्षा अनुसंधान और विकास संगठन डीआरडीओ, जिसका हिंदी में इसको बोलते हैं भारतीय रक्षा अनुसंधान और विकास अनुसंधान। दोस्तों bank एग्जाम में डीआरडीओ से संबंधित या ssc एग्जाम में एक क्वेश्चन आता ही आता है। एक कोविड 19 एंटीबॉडी डिटेक्शन किट विकसित की है दोस्तों, उसका नाम है डिपकोवेन किट। 97% की उच्च संवेदनशीलता के साथ कोरोना वायरस के स्पाइक्स के साथ साथ न्यूक्लियोस्पीड प्रोटीन दोनों का पता लगा सकती हैं। दोस्तों महत्वपूर्ण फैक्ट की बात करें, डीआरडीओ के अध्यक्ष कौन है? डॉक्टर जी सतीश रेड्डी। ये आपको दोस्तों याद करना है, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है। डीआरडीओ का मुख्यालय कहाँ पे है? न्यू दिल्ली है। डीआरडीओ की स्थापना कब हुई थी? 1958 में हुई थी। डीआरडीओ की स्थापना कब हुई थी? 1958 में हुई थी। ये दोस्तों ये देखिए आप डिपकोविन का किट है जो कि डीआरडीओ ने विकसित किया है। नेक्स्ट न्यूज है दोस्तों, मुंबई में महाराष्ट्र के पहले ड्राइव इन वैक्सीनेशन सेंटर का अनावरण किया गया। दोस्तों ये आपका क्या है, जहां भी इसको वेन से इसका इंजेक्शन और वैक्सीनेशन किया गया है ताकि कोई विकलांग हो कहीं उस वो वैक्सीनेशन सेंटर पे नहीं जा सकता है, तो यहाँ वेन के थ्रू वो जाके इंजेक्शन लगवाएंगे। तो राष्ट्र के पहले drive in vaccination centre vaccination centre का उद्घाटन मुंबई में सांसद राहुल शेवाले ने किया है। यह केंद्र दादर के कोहिनूर स्क्वायर टावर के पार्किंग स्थल में किया गया है। दोस्तों महाराष्ट्र के राज्यपाल की बात करें तो भगत सिंह कोश्यारी है और महाराष्ट्र की राजधानी है मुंबई और महाराष्ट्र सीएम है उद्धव ठाकरे। तो दोस्तों हमारे लिए एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से क्वेश्चन यही है कि ड्राइव इन वैक्सीनेशन सेंटर किसका प्रोग्राम था? तो ड्राइव इन वैक्सीनेशन सेंटर हमारे महाराष्ट्र का प्रोग्राम था, मुंबई का। इस महाराष्ट्र के राज्यपाल कौन है? भगत सिंह कोश्यारी। और महाराष्ट्र के सीएम कौन है? उद्धव ठाकरे। ये इतना आपको ध्यान रखना है। नेक्स्ट है दोस्तों, सेवन्थ मई को मनाया गया बीआरओ का 67 यानी इकसठवां स्थापना दिवस। बीआरओ स्टैंड फॉर दोस्तों बॉर्डर रोड ऑर्गेनाइजेशन है, सीमा सड़क संगठन जिसको हिंदी में कहते हैं, का गठन 7 मई 1960 को किया गया था। इसका मेन उद्देश्य यही है भारत की सीमाओं यानी भारत के उत्तर और पूर्वोत्तर राज्यों के साथ दूर दराज क्षेत्रों में बुनियादी ढांचे को विकसित करना। 7 मई 2021 को बीआरओ ने अपने इकसठवां दिवस मनाया। इसमें हमारा बीआरओ दिवस, तो हमारा एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से दोस्तों ये की बनता है कि बीआरओ दिवस कब मनाया जाता है? बॉर्डर रोड ऑर्गेनाइजेशन बीआरओ 7 मई को मनाया जाता है। दोस्तों इसका हम डिटेल में और इसके जो इम्पोर्टेंट डेज के जब दिन के बारे में हम डिस्कस करेंगे तो और इसके बारे में जानेंगे।
बीआरओ के महानिदेशक दोस्तों लेफ्टिनेंट जनरल राजीव चौधरी, बीआरओ मुख्यालय नई दिल्ली और बीआरओ की स्थापना 7 मई 1960 को हुई थी। ये देख लीजिए दोस्तों बीआरओ का बॉर्डर रोड्स ऑर्गेनाइजेशन। नेक्स्ट दोस्तों लेते हैं पीएम किसान सम्मान निधि आठवीं किस्त जारी। दोस्तों इसके बारे में आपको क्वेश्चंस ssc में देखने को मिलेगा, पीएम किसान निधि योजनाओं से संबंधित, और योजना से संबंधित मैं अलग से आपके वीडियो लेकर आया हूं, आपको बहुत जल्दी उसका वीडियो मिल जाएगा आज या कल में। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने हाल ही में प्रधानमंत्री किसान सम्मान निधि एंड प्राइम मिनिस्टर किसान सम्मान निधि की आठवीं किस्त जारी कर दी है। भारत सरकार छोटे और सीमांत किसानों के खातों में छः हज़ार रुपये ट्रांसफ़र करती है। ये फंड तीन किस्तों में ट्रांसफ़र किए जाते हैं। दो दो हज़ार रुपये की पहली किस्त अप्रैल से जून के बीच दी जाती है और दूसरी किस्त अगस्त से नवंबर के बीच दी जाती है, तीसरी किस्त दिसंबर से मार्च में दी जाती है। तो हमारा एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से ये क्वेश्चन यही बनता है दोस्तों, कितनी पीएम जो किसान सम्मान निधि है उसमें कितनी राशि दी जाती है? दो हज़ार रुपये दी जाती है। ये किसके द्वारा है गवर्नमेंट? ये सेंट्रल गवर्नमेंट की स्कीम है। इसमें कितनी किस्तें दी जाती है? इसमें तीन किस्तें दी जाती है और कित-, एक किस्त की दो हज़ार रुपये हम डिस्कस कर चुके हैं। अगला न्यूज़ लेते हैं दोस्तों, आयुष मंत्रालय ने be with yoga be at home पर फाइव वेबिनार की श्रृंखला आयोजित की। आयुष मंत्रालय अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस यानी इंटरनेशनल डे ऑफ योगा 2021 से पहले विभिन्न गतिविधियों का आयोजन कर रहा है। इनमें से एक पांच वेबिनार की एक श्रृंखला है जिसमें जिस मंत्रालय देश के पांच प्रसिद्ध संगठनों के सहयोग से be with yoga be at home के व्यापक विषय के तहत आयोजित करना है, जो एक विशेष विषय पर वेबिनार प्रस्तुत करेंगे। कुछ प्रसिद्ध संगठन आर्ट ऑफ लिविंग, योग संस्थान, अहम ध्यान योग आदि इसमें भाग ले रहे हैं। आयुष मंत्रालय के राज्य मंत्री यानी स्वतंत्र प्रभार की बात करें तो श्रीपाद यसो नायक हैं, ये आपको याद रखना है। दोस्तों ये मिनिस्ट्री ऑफ आयुष हैं और इसके देख रहे हैं हर्षवर्धन, डॉक्टर हर्षवर्धन केंद्र में। नेक्स्ट लेते हैं दोस्तों, कैबिनेट ने विदेशी देशों के साथ आईसीओआई, आईसीएसआई के बीच हस्ताक्षरित समझौते को मंजूरी दी है। दोस्तों institute of cost accountant of India, इसका फुल फॉर्म है ICOI, institute of cost accountant of India और institute of company secretaries of India ICSI। केंद्रीय मंत्रिमंडल ने विभिन्न देशों और संगठनों के साथ institute of cost accounts of India और institute of company secretaries of India द्वारा किए गए समझौते का विवरण एमओयू, मेमोरेंडम ऑफ अंडरस्टैंडिंग को मंजूरी दे दी है। दोस्तों ये देख सकते हो आप, ये मीटिंग हुई थी जिसमें दोनों हमारा एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से आईसीओएआई और आईसीएसआई का फुल फॉर्म क्या है।
नेक्स्ट दोस्तों देखते हैं, भारत संयुक्त राष्ट्र शांति रक्षकों के लिए मोबाइल टेक प्लेटफॉर्म यानी यूनाइट अवेयर लॉन्च करेगा। इंडिया है दोस्तों, ये आप फोटो में देख सकते हो, launched mobile tech platform for UN peace keepers Unite Aware. तो भारत संयुक्त राष्ट्र शांति सैनिकों के लिए ड्यूटी के दौरान उनकी सुरक्षा में सुधार के लिए एक mobile tech platform Unite Aware launch किया है। यूनाइट। तो दोस्तों महत्वपूर्ण फैक्ट की बात करें, शांति अभियानों के लिए संयुक्त राष्ट्र महासचिव जीन पियरे लैक्रोइस, संयुक्त राष्ट्र के शांति अभियान संचालन विभाग का मुख्यालय न्यूयॉर्क यूएसए में है। तो दोस्तों हमारे एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से एक ही क्वेश्चन इसमें बनता है कि भारत संयुक्त राष्ट्र शांति धारकों के लिए मोबाइल टेक प्लेटफॉर्म का क्या नाम है, तो हमारे आंसर रहेगा यूनाइट अवेयर लॉन्च करेगा। नेक्स्ट है दोस्तों, मंत्रिमंडल ने मालदीव में भारत के नए महावाणिज्य दूतावास खोलने को मंजूरी दी है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की अध्यक्षता में केंद्रीय मंत्रिमंडल ने 2021 में मालदीव के अड्डू शहर में भारत के एक नए महावाणिज्य दूतावास के उद्घाटन को मंजूरी दे दी है। तो भारत और मालदीव पुरातनता में डूबे हुए जातीय, भाषाई और सांस्कृतिक, धार्मिक और वाणिज्यिक लिंक साझा करते हैं। तो दोस्तों मालदीव जो है नेबरहुड फर्स्ट पॉलिसी यानी सागर क्षेत्र के सभी के लिए सुरक्षा और विकास के लिए भारत सरकार के दृष्टिकोण में एक महत्वपूर्ण स्थान रखता है। दोस्तों इसका महत्वपूर्ण फैक्ट की बात करें तो मालदीव के राष्ट्रपति कौन है? इब्राहिम मोहम्मद सोलिह। मालदीव की राजधानी दोस्तों माले है और मालदीव की मुद्रा है मालदीवियन रुफिया। ये देखिए दोस्तों, ये है मालदीव के राष्ट्रपति इब्राहिम मोहम्मद सोलिह और ये भारत के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी। ये उसका हमारा इंडियन फ्लैग है, ये मालदीव का फ्लैग है। नेक्स्ट न्यूज है दोस्तों, असम के नए मुख्यमंत्री बने हिमंत बिस्वा शर्मा। हिमंता बिस्वा शर्मा को 8 मई 2021 को असम के 15वें मुख्यमंत्री के रूप में नामित किया गया। वह सर्बानंद सोनोवाल की जगह लेंगे और 10 मई तक कार्यभार संभाल देंगे। तो दोस्तों हमारा एग्जाम पॉइंट व्यू से क्वेश्चन ये है कि असम के नए मुख्यमंत्री कौन है? हिमंता बिस्वा शर्मा। उन्होंने किसको रिलीव किया यानी किसके पद पे आए? सर्बानंद सोनोवाल के पद पे आए। ये कौन सी पार्टी से बिलोंग करते हैं? ये भारतीय जनता पार्टी से बिलोंग रखते हैं। दोस्तों असम के राज्यपाल राज्यपाल कौन है? असम के राज्यपाल जगदीश मुखी। नेक्स्ट है दोस्तों, कोविड नाइन्टीन से संबंधित दान हरियाणा गुजरात ने जीएसटी की प्रतिपूर्ति की। हरियाणा पंजाब हरियाणा गुजरात कोविड नाइन्टीन से संबंधित चिकित्सा आपूर्ति के लिए भुगतान किए गए माल और सेवा पर जीएसटी की आपूर्ति पूरी करने के लिए घोषणा करने वाले कुल राज्य बन गए। इन चिकित्सा आपूर्ति में ऑक्सीजन, वेंटिलेटर, दवाएं शामिल है जो राज्य सरकारों को मुफ्त में दान की जाएगी। हरियाणा से छूट 30 जून तक है और जबकि गुजरात में 31 जुलाई तक वैध है।
तो दोस्तों इस पर आपको जीएसटी में कोविड नाइन्टीन संबंधित दान हरियाणा और गुजरात ने जीएसटी की प्रतिपूर्ति की, ये आपकी इंपॉर्टेंट न्यूज़ है। दोस्तों महत्वपूर्ण फैक्ट की बात करें, हरियाणा की राजधानी कौन सी है? हरियाणा की राजधानी ये सभी को पता है दोस्तों, चंडीगढ़ है। हरियाणा के राज्यपाल कौन है? हरियाणा के राज्यपाल सत्यदेव नारायण आर्य। हरियाणा के मुख्यमंत्री कौन है? मनोहर लाल खट्टर। गुजरात के मुख्यमंत्री कौन है दोस्तों? विजय रूपानी। और गुजरात के राज्यपाल कौन है दोस्तों? आचार्य देवव्रत। नेक्स्ट है दोस्तों, पिनराई विजयन ने दूसरी बार केरल के मुख्यमंत्री के रूप में शपथ ली। राज्य में कोविड नाइन्टीन संकट के चलते पिनराई विजयन ने दूसरी बार केरल के मुख्यमंत्री के रूप में शपथ ली। वह तिरुवनंतपुरम के सेंट्रल स्टेडियम में उन्होंने कोविड प्रोटोकॉल के साथ उनका शपथ समारोह संपन्न हुआ। दोस्तों केरल के राज्यपाल की बात करें आरिफ मोहम्मद खान। तो दोस्तों इस न्यूज़ से हमारे दो महत्वपूर्ण इंपॉर्टेंट क्वेश्चन निकलते हैं। केरल के मुख्यमंत्री कौन है? पिनराई विजयन, जो दूसरी बार बने। दोस्तों केरल के राज्यपाल कौन है? आरिफ मोहम्मद खान। ये ये क्वेश्चन कई बार देखने को क्वेश्चन एग्जाम में देखने को मिला दोस्तों। केरल के राज्यपाल कौन है? आरिफ मोहम्मद खान, याद रखिए। नेक्स्ट है दोस्तों, ममता बनर्जी ने लगातार तीसरी बार पश्चिम बंगाल की मुख्यमंत्री पद की शपथ ली। ममता बनर्जी ने राज्य के कुछ हिस्सों में कोविड नाइन्टीन और चुनाव के बाद की हिंसा के तीसरी बार पश्चिमी बंगाल के मुख्यमंत्री के रूप में शपथ ले ली है। और दोस्तों शपथ समारोह कोविड के थ्रोन रूप में कोविड प्रोटोकॉल के साथ उनका शपथ समारोह संपन्न हुआ है। दोस्तों उन्होंने 299, 292 सीटों में से 213 सीटें उन्होंने जीती थी, जबकि सबसे मजबूत प्रतिपक्ष बीजेपी 77 सीटों के साथ दूसरे स्थान पर सबसे बड़ी पार्टी उभर के सामने आई। दोस्तों महत्वपूर्ण फैक्ट की बात करें, पश्चिम बंगाल के राज्यपाल का नाम क्या है? जगदीप धनखड़। तो दोस्तों अभी हमारा इससे दो ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन निकलता है। पश्चिमी बंगाल का मुख्यमंत्री कौन है? वही है ममता बनर्जी। उनको कितनी सीटें मिली थी, ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है। उनको 292 सीटों में से 213 मतलब 213 सीटें मिली दो सौ बानवे सीटों में से। दोस्तों पश्चिमी बंगाल का राज्यपाल कौन है? जगदीप धनखड़। ये तीन क्वेश्चन आपको इस न्यूज़ से याद रखना है। अगला लेते हैं दोस्तों, डीएम के प्रमुख स्टालिन बने तमिलनाडु के मुख्यमंत्री। तमिलनाडु के राज्यपाल बनवारी लाल पुरोहित। तो तमिलनाडु के राज्यपाल कौन दोस्तों? बनवारी लाल पुरोहित ने द्रविड़ मुनेत्र कड़गम पार्टी के प्रमुख एम के स्टालिन को तमिलनाडु का मुख्यमंत्री बना दिया गया है। तो दोस्तों हमारी इंपॉर्टेंट न्यूज़ है कि डीएमके की पार्टी के प्रमुख स्टालिन जो है तमिलनाडु के मुख्यमंत्री बन गए हैं और उनके राज्यपाल हैं दोस्तों बनवारी लाल पुरोहित।
नेक्स्ट न्यूज लेते हैं दोस्तों, हिमाचल प्रदेश ने शुरू किया हार्वेस्ट रेन वाटर के लिए फॉरेस्ट पॉन्ड्स का निर्माण। हिमाचल प्रदेश सरकार ने पर्वत धारा योजना के तहत, कौन सी योजना दोस्तों? पर्वत धारा योजना के तहत 20 करोड़ रुपए के परिव्यय के साथ जल स्रोतों को कायाकल्प करने और वन विभाग के माध्यम से एक्वीफरों को रिचार्ज करने की पहल शुरुआत की है। अभी बिलासपुर, हमीरपुर, जोगिंद्रनगर, नाचन, पार्वती, नूरपुर, राजगढ़, नालागढ़, ठियोग और डलहौजी ने 10 वन प्रभागों में काम शुरू किया है। दोस्तों इसका योजना के तहत एक ही काम है, मौजूदा तालाबों की सफाई और रखरखाव किया जाए। दोस्तों महत्वपूर्ण फैक्ट की बात करें, हिमाचल प्रदेश के राज्यपाल कौन है? बंडारू दत्तात्रेय। हिमाचल प्रदेश के सीएम कौन है? जयराम ठाकुर। ये देखिए दोस्तों, ये है हिमाचल में हार, हार्वेस्ट रेन वाटर के लिए फॉरेस्ट पॉन्ड का निर्माण किया गया है। ये आप उसमें शपथ लेते हुए देख लीजिए आप दोस्तों, ये उनका इसका। तो हमारे इस एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से एक ही क्वेश्चन बनता है दोस्तों, हिमाचल प्रदेश ने कौन सा स्कीम अभी फॉरेस्ट पॉन्ड्स के निर्माण के लिए शुरू की है? तो वो दोस्तों हार्वेस्ट रेन वाटर के लिए फॉरेस्ट पॉन्ड का निर्माण। अगली न्यूज़ लेते हैं दोस्तों, एन रंगासामी ने चौथी बार पुडुचेरी के मुख्यमंत्री के रूप में शपथ ग्रहण की। अखिल भारतीय N R A I N R C के संस्थापक एन रंगास्वामी ने 7 मई 2021 को रिकॉर्ड चौथी बार केंद्र शासित प्रदेश पुडुचेरी के मुख्यमंत्री के रूप में शपथ ले ली। तो दोस्तों पुडुचेरी के मुख्यमंत्री का क्या नाम है? पुडुचेरी के मुख्यमंत्री का नाम है रंगासामी, एन रंगासामी। एन रंगासामी के पद को गोपनीयता की शपथ लेफ्टिनेंट गवर्नर अतिरिक्त आभार तमिलिसै सौंदरराजन ने दिलाई। दोस्तों अगली न्यूज़ लेते हैं, पंजाब के मुख्यमंत्री अमरिंदर सिंह ने मलेरकोटला का तेईसवां जिला घोषित किया है। दोस्तों इस न्यूज़ से आपको दो, दो तीन क्वेश्चन इंपॉर्टेंट देखने को मिलेंगे। सबसे पहले पंजाब के मुख्यमंत्री का नाम क्या है? पंजाब के मुख्य मुख्यमंत्री या सीएम का नाम है कैप्टन अमरिंदर सिंह। पंजाब के राज्यपाल का नाम क्या है? पंजाब के राज्यपाल का नाम है वीपी सिंह बदनौर। तीन क्वेश्चन हो गए दोस्तों। अगला है कि पंजाब के मुख्यमंत्री अमरिंदर सिंह ने कौन सा तेईसवां जिला घोषित किया है? तो पंजाब के मुख्यमंत्री अमरिंदर सिंह ने मलेरकोटला को तेईसवां जिला घोषित किया है। तो आपको ये चार क्वेश्चन इस न्यूज़ से निकल के आते हैं। पंजाब के मुख्यमंत्री अमरिंदर सिंह ने ईद उल फितर के मौके पर 14 मई 2021 को मलेरकोटला को राज्य का तेईसवां जिला घोषित कर दिया है। मलेरकोटला एक मुस्लिम बहुल इलाका है और इसे राज्य के संगरूर जिले से अलग बनाया गया है। अगली न्यूज है दोस्तों, विकाराबाद क्षेत्र के अस्पतालों में आकाश से दवा का पायलट परीक्षण किया गया। तेलंगाना सरकार ने विकाराबाद क्षेत्र में अस्पतालों के चारों ओर फैले 16 प्राथमिक स्वास्थ्य केंद्र यानी प्राइमरी हेल्थ सेंटर पीएचसी का चयन किया, जो कि कई ड्रोनों के माध्यम से दवाओं की डिलीवरी से जुड़ी अपनी तरह की पहली परियोजना है, जो महत्वाकांक्षी आकाश से दवा फ्रॉम द स्काई पायलट का परीक्षण कर रही है।
परीक्षा के लिए महत्वपूर्ण फैक्ट की बात करें दोस्तों, तेलंगाना की राजधानी कौन सी है? हैदराबाद। तेलंगाना की राज्यपाल कौन है दोस्तों? तमिलिसाई सौंदरराजन। और तेलंगाना के मुख्यमंत्री कौन है? के चंद्रशेखर राव। तो दोस्तों इस न्यूज़ से हमारा एक निकलता है कि आकाश से दवा का पायलट परीक्षण किस स्टेट की योजना है। तो दोस्तों ये विकाराबाद क्षेत्र के तेलंगाना सरकार की योजना है। दोस्तों ये है तेलंगाना की राजधानी कौन सी है? तेलंगाना की राजधानी हैदराबाद है। तेलंगाना का राज्यपाल कौन है? तमिलिसाई सौंदरराजन है। और तेलंगाना के मुख्यमंत्री कौन है? के चंद्रशेखर राव है। और ये दोस्तों ड्रोन का फोटो है जो पीएचसी जो प्राइमरी हेल्थ सेंटर का अवलोकन कर रहे हैं ड्रोन के माध्यम से। नेक्स्ट है दोस्तों, पश्चिमी बंगाल सरकार ने विधान परिषद के गठन को मंजूरी दे दी। ये भी काफ़ी न्यूज़ में रही दोस्तों। ममता बनर्जी जो अभी हाल ही में मुख्यमंत्री बनी है, उन्होंने दो सौ बानवे सीटों में से 213 सीटें हमने ऊपर डिस्कस किया था, उन्होंने जीती थी। तो मुख्यमंत्री ममता बनर्जी की अध्यक्षता में पश्चिमी बंगाल कैबिनेट के विधान परिषद के गठन को मंजूरी दे दी है। दोस्तों वर्तमान में केवल आंध्र प्रदेश, कर्नाटक, तेलंगाना, महाराष्ट्र, बिहार और उत्तर प्रदेश में विधान परिषद है। पहले पश्चिम बंगाल के द्विसदस्यीय द्विसदनीय विधायिका थी, लेकिन अब 1969 में संयुक्त मोर्चा सरकार द्वारा इसे समाप्त कर दिया गया है। दोस्तों इंपॉर्टेंट फैक्ट की बात करें, राज्य विधान परिषद राज्य विधान मंडल का एक उच्च सदन होता है। यह भारतीय संविधान के अनुच्छेद 169 के तहत स्थापित किया गया है। राज्य विधान परिषद का आकार राज्य विधानसभा के सदस्य के एक तिहाई से अधिक नहीं हो सकता है। पश्चिमी बंगाल की मुख्यमंत्री ममता बनर्जी और दोस्तों राज्यपाल हैं जगदीप धनखड़। इतना आपको फैक्ट याद रखना है। तो दोस्तों पहला क्वेश्चन इस न्यूज़ से बनता है कि पश्चिमी बंगाल सरकार ने विधान परिषद को किसने मंजूरी दे दी है, तो ये पश्चिमी बंगाल सरकार ने दी है। दोस्तों इसका पश्चिमी बंगाल के मुख्यमंत्री कौन है? ये है ममता बनर्जी। पश्चिमी बंगाल के राज्यपाल कौन है? जगदीप धनखड़ है। नेक्स्ट है दोस्तों, असम के मुख्यमंत्री हेमंत बिस्वा शर्मा ने अभिभावक मंत्रियों की नियुक्ति की। असम के मुख्यमंत्री हेमंत बिस्वा शर्मा ने राज्य के सभी 34 जिलों में सरकारी नीतिगत फैसलों और प्रशासनिक अधिकारियों और अन्य कल्याणकारी योजनाओं के कार्यान्वयन की निगरानी के लिए अभिभावक मंत्री यानी गार्जियन मिनिस्टर्स नियुक्त किए गए हैं। दोस्तों असम के राज्यपाल कौन है? जगदीश मुखी। असम के मुख्यमंत्री कौन है? हेमंत बिस्वा शर्मा। नेक्स्ट है दोस्तों, पश्चिमी बंगाल उड़ीसा से टकराएगा चक्रवात यास, जो भी हाल ही में आया था दोस्तों। श्रेणी के चक्रवाती तूफान में 26 और 27 मई के बीच में पश्चिमी बंगाल और उड़ीसा के तट पर जबरदस्त एक तूफान आया था दोस्तों, काफ़ी तबाही भी हुई थी इससे। हमारे लिए इम्पोर्टेंट यही है कि कौन सा चक्रवात अभी पश्चिमी बंगाल और मैं उड़ीसा से आया था, तो दोस्तों ये था चक्रवात यास। आपको एग्जाम में इससे लेके एक क्वेश्चन जरूर पूछा जाता है, कौन सा आपके जो हाल ही में अभी ये तूफान आया था, चक्रवात आया था।
विश्व मौसम विज्ञान का संगठन, अगर इसका इंपॉर्टेंट फैक्ट की बात करें तो ये जिनेवा स्विट्जरलैंड में है। विश्व मौसम विज्ञान संगठन की स्थापना दोस्तों 23 मार्च दो उन्नीस सौ पचास में हुई है और विश्व मौसम विज्ञान संगठन के अध्यक्ष कौन है? डेविड ग्रिम्स हैं। दोस्तों एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से हमें ये याद रखना है कौन सा तूफान पश्चिमी बंगाल उड़ीसा से तट से टकराया था, तो चक्रवात व्यास है। नेक्स्ट है दोस्तों गोवा राज्य का दिवस 30 मई को मनाया जाती है। हम इंपॉर्टेंट डेज में भी इसको डिस्कस करेंगे और ये राज्य न्यूज़ थी इसलिए हमने इसमें नेशनल न्यूज़ थी इसको भी हमने इसमें शामिल किया है। 30 मई को गोवा का स्थापना दिवस मनाती है। ये तो दोस्तों दोस्तों राष्ट्रीय न्यूज़ पर डिस्कस करने के बाद मई महीने की संपूर्ण महत्वपूर्ण राष्ट्रीय न्यूज़ के बाद अब हम बात करते हैं अंतर्राष्ट्रीय न्यूज़ की। एक एक पहलू के बारे में जानेंगे। शुरुआत करते हैं अंतर्राष्ट्रीय न्यूज। दोस्तों पहली न्यूज है, सड़कों पर चालक रहित कारों की अनुमति देने वाला पहला देश बना है यूके। यूनाइटेड किंगडम कम गति पर स्व ड्राइविंग व्हीकलों के या वाहनों के उपयोग के लिए विनियमन की घोषणा करने वाला पहला देश बन गया है। दोस्तों स्व चालक मतलब वहाँ विदाउट एनी आपका रोबोटिक या घर बैठे रहेंगे और वहाँ से उसको ड्राइविंग का उसको डायरेक्शन देते रहेंगे, उसमें ड्राइवर नहीं रहेगा। तो ये ऐसा देश करने वाला कौन सा देश बन गया दोस्तों? United Kingdom. महत्वपूर्ण फैक्ट की बात करें दोस्तों, यूनाइटेड किंगडम यानी यूके के प्रधानमंत्री कौन है? Boris Johnson. United kingdom की राजधानी कौन सी है? लंदन। ये देखिए दोस्तों, ये कार रोड पे चल रही है, इसमें कोई ड्राइवर नहीं है। ऐसा करने वाला देश कौन सा बन गया है? यूके। तो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन एक ही बनता है कि ड्राइवर रहित मतलब सड़कों पर चालक रहित कारों का, या चालक रहित मतलब ड्राइवर रहित, यानी जो चालक होता है वो नहीं रहेगा, कारों की अनुमति देने वाला कौन सा देश बन गया है? तो वो है दोस्तों यूके। नेक्स्ट है दोस्तों इंपॉर्टेंट न्यूज़, मार्था कूम बनी केन्या की पहली महिला मुख्य न्यायाधीश। मार्था करम्बू कूम यानी केन्या की पहली महिला मुख्य न्यायाधीश हैं। वह सरकार की तीनों शाखाओं में से किसी एक का नेतृत्व करने वाली पहली महिला बन गई हैं। दोस्तों इंपॉर्टेंट एक्ट की बात करें तो परीक्षा के लिए महत्वपूर्ण फैक्ट है, केन्या की राजधानी कौन सी है? नैरोबी। केन्या की मुद्रा क्या है? केन्याई शिलिंग। और केन्या के राष्ट्रपति कौन है? उहुरू केन्याटा। ये देख सकते हो दोस्तों, ये है मार्था कुमू जो बनी, मार्था कुम बनी केन्या की पहली महिला मुख्य न्यायाधीश। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट अंतर्राष्ट्रीय न्यूज़ है दोस्तों, केपी शर्मा ओली। सभी जानते हैं दोस्तों, काफ़ी चर्चा में भी रहे थे, हमारे इंडिया के ऊपर कमेंट्स करते थे। प्रतिनिधि सभा में विश्वास मत हार गए। नेपाल के प्रधानमंत्री केपी शर्मा ओली ने प्रतिनिधि सभा में विश्वास मत को खो दिया है। केपी शर्मा ओली को उनके पक्ष में 93 मत मिले, जबकि 124 में से उनके खिलाफ मतदान किया था और 275 सदस्य ने प्रतिनिधि सभा में। दोस्तों कम से कम 136 सीटों की आवश्यकता होती है इंपॉर्टेंट फैक्ट की बात करें, नेपाल की राजधानी कौन सी है दोस्तों, ये तो सभी को पता है और शायद आपको भी पता है। तो नेपाल की राजधानी है काठमांडू। और नेपाल की मुद्रा कौन सी है? नेपाली रुपया। नेपाल के राष्ट्रपति कौन है? विद्या देवी भंडारी। कई बार ये क्वेश्चन पूछा गया है दोस्तों। ये है दोस्तों केपी शर्मा ओली, जो प्रतिनिधि सभा में विश्वास मत हार गए। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट अंतर्राष्ट्रीय न्यूज है दोस्तों, मंगल ग्रह पर सफलतापूर्वक उतरा चीन का पहला मार्स रोवर जुरोंग। दोस्तों एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से एक ही क्वेश्चन हमारा इंपॉर्टेंट बनता है कि जुरोंग जो था या मंगल ग्रह पर सब चीन ने कौन सा रोवर उतारा, उस रोवर का नाम क्या था? तो दोस्तों उस रोवर का नाम था जुरोंग। चीन ने 15 मई 2021 को लाल ग्रह पर अपना पहला मार्स रोवर जुरोंग उतारने की उपलब्धि सब हासिल कर दी। अभी तक सिर्फ अमेरिका ही मंगल पर अपने रोवर को सफलतापूर्वक उतार सका है। अन्य सभी देशों जिन्होंने कोशिश की या तो वो दुर्घटनाग्रस्त हो गए हैं या सतह पर पहुंचने के बाद संपर्क टूट गए हैं। दोस्तों ये है चाइना का फर्स्ट मार्स रोवर जो ना मंगल ग्रह पर उतारा जुरोंग है, जो कि लैंड हो गया। इसकी ये तस्वीर है, सैटेलाइट तस्वीर। दोस्तों इंपॉर्टेंट फैक्ट की बात करें, चीन के राष्ट्रीय अंतरिक्ष प्रशासन की स्थापना 22 अप्रैल 1993। ये इतना इंपॉर्टेंट नहीं है दोस्तों, लेकिन आपको फैक्ट याद रखना चाहिए। कभी सुन, अगर आप सुन लोगे और कभी क्वेश्चन ऐसा आ जाता है तो आप उसको क्रैक कर सकते हो। चीन राष्ट्रीय अंतरिक्ष प्रशासन के प्रशासक जांग केजियन, चीन राष्ट्रीय अंतरिक्ष प्रशासन का मुख्य हेडियन जिला बीजिंग चीन। तो दोस्तों हमारा एक ही मुख्य एग्जाम पॉइंट ऑफ से क्वेश्चन बनता है जुरोंग। जुरोंग किसका है? ये है आपका चीन द्वारा भेजा गया मंगल पर है मार्स रोवर। अगली अंतर्राष्ट्रीय न्यूज है दोस्तों, PESCO European union EU ने पहली बार अमेरिकी भागीदारी को मंजूरी दी। दोस्तों यूरोपीय संघ ने हाल ही में नॉर्वे, कनाडा और संयुक्त राज्य अमेरिका के स्थायी संरचना सहयोग पेस्को सुरक्षा पहल के भाग में लेने की अनुमति यानी अनुरोध को मंजूरी दे दी है। यह पहली बार है कि भारतीय यूरोपीय ब्लॉक ने तीसरे राज्य पेस्को परियोजना में भाग लेने की अनुमति दी है। अब देशों में यूरोप में सैन्य गतिशीलता परियोजना मिलिट्री मोबिलिटी प्रोजेक्ट में भाग लेंगे। दोस्तों यूरोपीय संघ में चार राज्य खुद को तटस्थ घोषित करते हैं, वे ऑस्ट्रिया, आयरलैंड, फिनलैंड और स्वीडन। ये अब तटस्थ रहते हैं दोस्तों। तो ये यूरोपियन यूनियन के देख लीजिए आप, ये मैप है जिन्होंने हाल ही में मंजूरी दे दी। अगली नेक्स्ट न्यूज है दोस्तों, नेपाल के कामी रीता ने 25वीं बार एवरेस्ट फतह पर बनाया रिकॉर्ड। तो दोस्तों 25 बार एवरेस्ट फतह करने वाली उसका नाम क्या है? कामी रीता। ये कहाँ के रहने वाले हैं? नेपाल के।
नेपाल पर्वतारोही कामी रीता ने दुनिया की सबसे ऊंची चोटी को सबसे अधिक आरोहियों के अपना रिकॉर्ड तोड़ते हुए 25वीं बार माउंट एवरेस्ट पर चढ़ाई की। दोस्तों एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से बात करें तो माउंट एवरेस्ट का नेपाल नाम क्या है? सागर माता। सागर माता नेपाली नाम है, उसको माउंट एवरेस्ट ही बोलते हैं। तिब्बती नाम क्या है? चोमोलुंगमा। नया कीर्तिमान ये देखिए दोस्तों, ये है नेपाल के कामी रीता जो कि इक्यावन वर्षीय हैं। अगली न्यूज़ है दोस्तों, हवाई हमले के बाद इसराइल और हमास के बीच बड़ी शत्रुता। इसराइल की सेना ने गाजा में विभिन्न क्षेत्रों में रॉकेटों से बमबारी की और ये 2014 के बाद गाजा में सबसे तीव्र हवाई हमले हैं। हमास ने सोमवार को इसराइल की ओर सैकड़ों रॉकेट दागे थे, उसके बाद इसराइल ने गाजा के सैकड़ों हवाई हमले किए। इंपॉर्टेंट फैक्ट की बात करें तो इसराइल की राजधानी यरूशलेम, मुद्रा इजरायली शोकेल और बेंजामिन नेतन्याहू इसराइल के प्रधानमंत्री हैं। तो दोस्तों आपको एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से ये याद रखना है कि इसराइल के प्रधानमंत्री का नाम क्या है? बेंजामिन नेतन्याहू। इसराइल की राजधानी क्या है? यरूशलेम। और उसकी मुद्रा क्या है? इजरायली शेकेल। दोस्तों नेक्स्ट न्यूज है, पूर्व सीनेटर बिल नेल्सन ने चौदहवें नासा प्रशासक के रूप में शपथ ली है। तो हमारा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन यही बनता है, चौदहवें नासा प्रशासक के रूप में किसने शपथ ली है? पूर्व सीनेटर बिल नेल्सन ने। पूर्व सीनेटर बिल नेल्सन ने एजेंसी के लिए बिडेन हैरिस प्रशासन के दृष्टिकोण को पूरा करने के लिए नासा के चौदहवें प्रशासन के रूप में शपथ ली है। इंपॉर्टेंट फैक्ट की बात करें, नासा का मुख्यालय वाशिंगटन डीसी, संयुक्त राज्य अमेरिका और नासा की स्थापना 1 अक्टूबर उन्नीस सौ अट्ठावन को हुई थी। अगली न्यूज़ है दोस्तों, नेपाल के प्रधानमंत्री के रूप में फिर नियुक्त हुए केपी शर्मा ओली। नेपाल के केपी शर्मा ओली को राष्ट्रपति विद्या देवी भंडारी द्वारा देश के प्रधानमंत्री के रूप में फिर से नियुक्त किया गया। ये उनका तीसरा कार्यकाल होगा। पहला कार्यकाल दोस्तों 12 अक्टूबर 2015 से 2016 तक था, फिर 2018 से 2021, अभी फिर 2021 से फिर अभी आगे तक इसका कार्यकाल रहेगा प्रेजेंट में। अगली न्यूज है दोस्तों, W H O World Health Organization ने भारतीय कोरोना वायरस संक्रमण को ग्लोबल वेरिएंट ऑफ कंसर्न के रूप में वर्गीकृत किया है। विश्व स्वास्थ्य संगठन ने भारत में पाए जाने वाले कोरोना वायरस वेरिएंट को वैश्विक यानी वेरिएंट ऑफ कंसर्न के रूप में वर्गीकृत किया। इस वेरिएंट को नाम दिया दोस्तों B point one dot six one seven नाम दिया। विश्व स्वास्थ्य संगठन के अनुसार ये वेरिएंट पहले ही तीस से अधिक देशों में फैल चुका है। इंपॉर्टेंट फैक्ट की बात करें, डब्ल्यू एच ओ की स्थापना सात अप्रैल उन्नीस सौ अड़तालीस को हुई थी। डब्ल्यू एच ओ की राष्ट्र की एक जिम्मेदार एजेंसी है जो अंतर्राष्ट्रीय सार्वजनिक स्वास्थ्य के लिए जिम्मेदार है और डब्ल्यू एच ओ का मुख्यालय जिनेवा स्विट्जरलैंड में है और डब्ल्यू एच ओ के वर्तमान अध्यक्ष डॉक्टर टेड्रोस अधानोम गेब्रेयसस हैं। तो दोस्तों ये है आपका कोरोना वायरस का वायरस और ये है आपका वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन डब्ल्यू H O.
नेक्स्ट न्यूज है दोस्तों, सिंथेटिक कैनबिनोइड्स पर प्रतिबंध लगाने वाला दुनिया का पहला देश बना चीन। चीन सभी सिंथेटिक कैनिबेट्स यानी सिंथेटिक कैनिबेट्स पदार्थों पर प्रतिबंध लगाने वाला दुनिया का सबसे पहला देश बन गया है। वो एक जुलाई से ये प्रतिबंध लागू कर देगा। दोस्तों इंपॉर्टेंट फैक्ट की बात करें, चीन की राजधानी है बीजिंग, चीन की मुद्रा है रेनमिनबी और चीन के राष्ट्रपति है शी जिनपिंग। ये है दोस्तों नारकोटिक्स डिपार्टमेंट। दोस्तों इन्होंने सिंथेटिक कैनबिनोइड्स, यही एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनता है कि कौन सा देश सिंथेटिक कैनबिनोइड्स को प्रतिबंध लगाने वाला देश बन गया है, तो वह है चीन। अगली न्यूज है दोस्तों, सर डेविड एंटेमनो एटनबरो को कॉप 26 पीपुल्स एडवोकेट नॉमिनेट किया है। दोस्तों विश्व प्रसिद्ध प्रसारक और प्राकृतिक इतिहासकार सर डेविड एटनबरो को इस नवंबर में ग्लासगो में संयुक्त राज्य जलवायु परिवर्तन या राष्ट्र जलवायु परिवर्तन शिखर सम्मेलन में यूके प्रेसिडेंसी के लिए कोप 16, ये जलवायु परिवर्तन पर एक मीटिंग होती है दोस्तों, जिसको कोप सिक्स ट्वेंटी सिक्स यानी पीपुल्स एडवोकेट नामित किया है। कोप ट्वेंटी सिक्स क्या है? ये पार्टियों का छब्बीसवां संयुक्त राष्ट्र जलवायु परिवर्तन सम्मेलन है। ये है दोस्तों यूके के सर डेविड एटनबरो एटनबरो। नेक्स्ट है दोस्तों, तिब्बती निर्वासित सरकार के प्रेसिडेंट बने पेनपा त्सेरिंग। तिब्बत में निर्वासित सदन संसद के पूर्व अध्यक्ष पेनपा त्सेरिंग यानी को निर्वासित सरकार का नया अध्यक्ष चुना गया है। इंपॉर्टेंट फैक्ट की बात करें दोस्तों, तिब्बत की राजधानी ल्हासा है और तिब्बत की मुद्रा है रेनमिनबी। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट खबर है दोस्तों, मोख्तर ओउने फिर बने माली के प्रधानमंत्री। मोख्तर ओउलो ने माली के प्रधानमंत्री के रूप में फिर से नियुक्त किया गया है। इब्राहिम बाउंकर कीता को हटाने के बाद अगस्त 2020 से उनके कार्यवाहक सरकार के प्रधानमंत्री के रूप में नियुक्त किया गया था। तो इंपॉर्टेंट फैक्टर यही दोस्तों कि माली के नए प्रधानमंत्री किसे नियुक्त किया गया है, तो मोख्तर ओउने को। पश्चिमी अफ्रीका में एक स्थल सीमा देश है दोस्तों, ये अफ्रीका का आठवां सबसे बड़ा देश है माली और इसकी राजधानी बमाको है और मुद्रा पश्चिमी अफ्रीकी सी एफ ए फ्रैंक है। ये माली के बारे में इंपॉर्टेंट न्यूज़ थी। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट खबर है दोस्तों, एटलस वी रॉकेट ने यूएस स्पेस फोर्स के लिए S B I R S GEO five missile warning satellite launch किया है। दोस्तों यूनाइटेड लॉन्च अलायंस के कैप कैनावेरल ने स्पेस फोर्स स्टेशन फ्लोरिडा से एटलस बी रॉकेट लॉन्च किया है। यह Atlas rocket GEO five missile warning satellite ले गया। दोस्तों एस बी आर आई एस का पूर्ण रूप है स्पेस बेस्ड इंफ्रारेड सिस्टम। तो दोस्तों एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से आपको ये याद रखना कि एस बी आर आई एस का फुल फॉर्म क्या है और ये किसने लॉन्च किया है।
इसे मिसाइली चेतावनी और मिसाइल युद्ध क्षेत्र के रक्षा के लिए किया जाता है। दोस्तों ये है Atlas V rocket launch. S B I R S stand for space based infrared system. Space based infrared system ये जियो फाइव है जो कि वार्निंग सैटेलाइट है और ये सैटेलाइट फॉर आपका यूएस स्पेस फोर्स के लिए बनाया गया है। पॉइंट ऑफ व्यू से देखें important points, United Launch Alliance के सीईओ कौन है? टोरी बुनो। यूनाइटेड लॉन्च अलायंस की स्थापना 1 दिसंबर उन्नीस सौ दो हज़ार छह को की गई थी। यूनाइटेड लॉन्च अलायंस का मुख्यालय सेंटेनियल कोलोराडो संयुक्त राज्य है। दोस्तों नेक्स्ट अंतर्राष्ट्रीय खबर है, चीन के नए महासागर अवलोकन उपग्रह हयांग टू डी का सफलतापूर्वक परीक्षण किया गया है। तो चीन ने हाल ही में कौन सा नया महासागर अवलोकन उपग्रह का क्या है दोस्तों? उपग्रह हयांग टू डी का सफलतापूर्वक परीक्षण किया है। ये है दोस्तों देखिए आप चीन का महासागर ये हयांग टू डी और ये चाइना ने सक्सेसफुली लॉन्च किया है। इसका नाम क्या है? हयांग टू डी, ये आपको याद रखना है। चीन ने एक सभी मौसम और चौबीसों घंटे गतिशील महासागर पर्यावरण निगरानी प्रणाली बनाने के लिए अपने प्रयास के तहत एक नया महासागर निगरानी उपग्रह सफलतापूर्वक कक्षा में भेजा, जो कि समुद्री आपदाओं पर प्रारंभिक चेतावनी को प्रदान करेगा। उपग्रह को लॉन्च करेगा फोर बी और रॉकेट के द्वारा स्त्री पश्चिमी सीमा में जिउनक्वान सैटेलाइट लॉन्च करेगा और जिसका नाम है हयांग टू डी। महत्वपूर्ण फैक्ट की बात करें दोस्तों, चीन का राष्ट्रीय अंतरिक्ष प्रशासन की है 22 अप्रैल 1993 यानी उन्नीस सौ तिरानवे। चीन राष्ट्रीय अंतरिक्ष प्रशासन का प्रशासक कौन है? जांग केजियंग। चीन राष्ट्रीय अंतरिक्ष प्रशासन का मुख्यालय हेडियन जिला बीजिंग चीन। तो दोस्तों एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से हमारा क्वेश्चन बनता है कि चीन ने महासागर अवलोकन के लिए कौन सा उपग्रह लॉन्च सफलतापूर्वक किया है? तो दोस्तों हयांग टू डी, ये आपको याद रखना। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट अंतर्राष्ट्रीय न्यूज है, इक्वाडोर के लासो ने 14 वर्षों से पहले 14 वर्षों पहले दक्षिणपंथी वामपंथा के रूप में नेता के रूप में शपथ ली है। तो दोस्तों किसने हाल ही इक्वाडोर के लासो ने 14 वर्षों के दक्षिणी वामपंथी नेता के रूप में शपथ ली है? उनका नाम है दोस्तों गिलमोरो लासो। गिलमोरो लासो ने एक रूढ़िवादी ने इक्वाडोर का राष्ट्रपति पद का शपथ ग्रहण किया है। दोस्तों इंपॉर्टेंट फैक्ट की बात करें, इक्वाडोर की राजधानी कौन सी है? क्विटो। इक्वाडोर की मुद्रा क्या है? United States dollar. Next important खबर है दोस्तों, यूके ने वैश्विक महामारी रेडोर के लिए शुरू की योजना। तो यूनाइटेड किंगडम 19 वेरिएंट है उभरती बीमारियों की पहचान के लिए एक उन्नत अंतर्राष्ट्रीय रोगजनक निगरानी नेटवर्क स्थापित करेगा। यह वैश्विक महामारी रेडोर नए रूपों उभरते रोगजनों का शीघ्र पता लगाना सुनिश्चित करेगा ताकि उन्हें रोकने के लिए आवश्यक टीकों और उपचारों की विकसित किया जा सके। दोस्तों इंपॉर्टेंट फैक्ट की बात करें, यूके के प्रधानमंत्री कौन है? Boris Johnson. यूके की राजधानी कौन सी है? लंदन।
तो दोस्तों आपको एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से इसमें एक ही क्वेश्चन बनता है कि यूके ने वैश्विक महामारी के लिए रेड डॉट की सूचना किसने की है? वो है यूके ने की है। तो किसने वैश्विक महामारी रेड डॉट के लिए शुरू योजना की है? यूके ने की है। यूके के प्रधानमंत्री कौन है? Boris Johnson. आईएमएफ ने 50 बिलियन की वैश्विक टीकाकरण योजना का प्रस्ताव रखा है। दोस्तों अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष यानी इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड ने 50 मिलियन डॉलर की वैश्विक टीकाकरण योजना का प्रस्ताव किया है। दोस्तों जो 2021 के अंत तक वैश्विक आबादी को कम से कम 40 प्रतिशत और 2022 की पहली छमाही तक कम से कम 60 प्रतिशत आबादी को कवर कर दी जाएगी। दोस्तों इंपॉर्टेंट फैक्ट की बात करें तो इसमें आईएमएफ का मुख्यालय, यह इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड का जो मुख्यालय है वाशिंगटन डीसी यूएस में। आईएमएफ के प्रबंध निदेशक और अध्यक्ष क्रिस्टीना जॉर्जीवा। आईएमएफ के मुख्य अर्थशास्त्री कौन है दोस्तों? गीता गोपीनाथ। अगली अंतर्राष्ट्रीय न्यूज की बात करते हैं। कोलिनेट माकोसा बने कांगो गणराज्य के नए प्रधानमंत्री। कांगो गणराज्य के राष्ट्रपति डेनिस सरसो न्गेसो ने अनातोले कोलिनेट मोकोसो को देश का प्रधानमंत्री नियुक्त किया गया है। दोस्तों महत्वपूर्ण फैक्ट की बात करें, कांगो की राजधानी ब्रेजाविल और कांगो की मुद्रा कांगोली फ्रैंक। तो हमारे एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू की दृष्टि से एक ही क्वेश्चन बनता है कि कांगो गणराज्य के नए प्रधानमंत्री का क्या नाम है? कोलिनेट माकोसो। दोस्तों अगली न्यूज़ की बात करते हैं इंटरनेशनल। डेविड बार्निया बने इसराइल के अगले मोसाद प्रमुख। दोस्तों इसराइल के प्रधानमंत्री बेंजामिन नेतन्याहू, कई बार ये क्वेश्चन पूछा हुआ दोस्तों, इसराइल के प्रधानमंत्री का नाम क्या है? ने डेविड बार्निया को देश की जासूसी एजेंसी मोसाद का नया प्रमुख नियुक्त कर दिया गया है। लंबे समय से मोसाद एक पूर्व सदस्य बार्निया के एक जून को इसराइल की खुफिया एजेंसी के प्रमुख रहे थे। दोस्तों इंपॉर्टेंट बात करें इसके, इसराइल के प्रधानमंत्री कौन है? बेंजामिन नेतन्याहू। इसराइल की राजधानी दोस्तों जेरूसलम और इसराइल की मुद्रा इजरायली शैकेल। अगली अंतर्राष्ट्रीय न्यूज़ की बात करते हैं दोस्तों, यह अभी हाल ही में बहुत ही चर्चा में रहा है और रही है। अमेरिकी सीनेट ने पहली महिला सैनी सेना सचिव के रूप में क्रिस्टिन वर्मुथ की पुष्टि की है। दोस्तों क्रिस्टिन वर्मुथ एक को सीनेट द्वारा सर्वसम्मति से सेना की पहला महिला सचिव की होने की पुष्टि की गई है। दोस्तों ये हैं Christina Wormuth. Exam point of view की से बात करें दोस्तों, संयुक्त राज्य अमेरिका के राष्ट्रपति कौन है? जो बिडेन। संयुक्त राज्य अमेरिका की राजधानी कौन सी है दोस्तों? है वाशिंगटन डीसी।
अगली बात करते हैं दोस्तों, चौथे कार्यकाल के लिए फिर से सीरिया के राष्ट्रपति बने बशर अल असद। सीरिया के राष्ट्रपति बशर अल असद को कुल मतों से 95.1 यानी पंचानवे पॉइंट एक दशमलव प्रतिशत से भारी जीत के साथ लगातार चौथे साल सात सालों के लिए कार्यकाल के लिए फिर उनको राष्ट्रपति निर्वाचित कर दिया गया है। दोस्तों परीक्षा की इंपॉर्टेंट दृष्टि से बात करें, सीरिया की राजधानी कहाँ है? दमिश्क। और दोस्तों मुद्रा है सीरियाई पाउंड। अगली न्यूज़ बात करते हैं दोस्तों, अंतर्राष्ट्रीय तीन भारतीय शांति सैनिकों को संयुक्त राष्ट्र के प्रतिष्ठित पदक से सम्मानित किया गया है। दोस्तों उनके नाम इंपॉर्टेंट है क्योंकि आपको एग्जाम में एक क्वेश्चन दे देंगे कि इसमें से किसको पुरस्कार, ये शांति पुरस्कार नहीं दिया गया है, तो आपको तीन के नाम याद करना, चौथा उसको उसको रॉन्ग करना है। तो दोस्तों उसको सेलेक्ट करना है, तो आपको जानते इस बारे में डिटेल में। तीन भारतीय शांति रक्षक जिन्होंने पिछले साल संयुक्त राष्ट्र यानी यूनाइटेड नेशन के शांति अभियानों में सेवा करते हुए अपने प्राणों का निछावर कर दिया। यह दोस्तों प्राइज उनको मरणोपरांत दिया गया था। उन 129 पुलिस सैन्य और नागरिक कर्मियों में शामिल है जिन्हें ड्यूटी के तैनात नहीं किया गया था। उनका नाम है दोस्तों corporal Yuvraj Singh, Ivan Michael Picado and Moolchand Yadav. ये तीनों नाम आपको याद करने हैं दोस्तों। तो एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू की दृष्टि से हमारा एक ही यहाँ क्वेश्चन बनता है, कौन से तीन भारतीय सैनिकों को शांति संयुक्त राष्ट्र के प्रतिष्ठित पद से सम्मानित किया गया है। अगली न्यूज़ है दोस्तों, हांगकांग की महिला ने एवरेस्ट की सबसे तेज चढ़ाई का रिकॉर्ड बनाया है। ये दोस्तों हांगकांग की स्थित पर्वतारोही तांग यंग हंग ने हज महज 26 घंटों से कम समय में एक महिला द्वारा दुनिया की सबसे तेज एवरेस्ट चढ़ाई का रिकॉर्ड बना दिया है। दोस्तों यह है 44 वर्षीय सांग ने 23 मई को 25 घंटे और 50 मिनट के रिकॉर्ड के समय में 8,848.86 मीटर यानी उनतीस हज़ार इकतीस फीट माउंट एवरेस्ट को फतह किया है। दोस्तों हिमालय की चोटी पर चढ़ने का ये उनका तीसरा प्रयास था। ये थी दोस्तों आज की नेशनल, इंटरनेशनल और स्टेट न्यूज़। आगे हम दोस्तों अगले वीडियो को फिर कंटिन्यू करते हुए पार्ट टू में हम लोग लेके आएंगे bank से इकोनॉमिक से रिलेटेड और जितने भी bank से रिलेटेड न्यूज़ हैं वो आपके लिए लेके आऊँगा। उसके बाद दोस्तों नियुक्ति अपॉइंटमेंट्स लेके आएंगे, फिर समझौते की बात करेंगे, रैंक एंड रिपोर्ट्स की बात करेंगे, इंपॉर्टेंट डेज जो मई के जितने हैं उनके बारे में डिटेल में हम बात करेंगे, फिर निधन, फिर खेल पुरस्कार, स्पोर्ट्स, फिर उसके बाद हम डिफेंस से रिलेटेड, फिर योजनाएं। दोस्तों मैंने योजनाएं के लिए पहले भी एक वीडियो बनाया था अप्रैल का और उसका अच्छा रिस्पॉन्स आया था, और फिर योजना का मैं इससे अच्छा वीडियो बनाने की कोशिश की है। फिर समितियां, फिर पुस्तक लेखक, साइंस एंड टेक्नोलॉजी, फिर आपका सम्मेलन और मिसलेनियस हम न्यूज़ पर चर्चा करेंगे। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, बने रहे मेरे साथ। अगर दोस्तों आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब द चैनल, ताकि आने वाला इस सीरीज़ का हर वीडियो आप तक मिलता रहे।